नमस्कार दोस्तों, स्टडी विद happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे विषम परिस्थितियों में भी हम रचनात्मक ढंग से पढ़ाई कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो पसंद आए तो अंत में लाइक भी कर सकते हैं। दोस्तों, कल हमने एक वोटिंग करवाई थी और पूछा था आप लोगों से कि आजकल पढ़ाई में मन लग रहा है या नहीं। तो ऑप्शन देख के दोस्तों आप देख ही सकते हैं, सोलह परसेंट मात्र लोग ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि पढ़ाई में मन लग रहा है और तेरह परसेंट लोगों ने कहा कि पहले से कुछ कम लग रहा है, मतलब उसमें गिरावट आई है। और सिक्सटी वन परसेंट लोगों ने कहा है कि नहीं लग रहा। यह आंकड़ा बहुत बड़ा है दोस्तों और इसके भी पीछे कई सारे रीज़न हैं। जैसे कि दोस्तों आप लोगों को पहला रीज़न तो यही है, आपको पता है कि देश में जो है कोरोना का खतरा छाया हुआ है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों से निवेदन करूंगा कि जो भी गवर्नमेंट के द्वारा गाइडलाइन दी जा रही है उन्हें प्रॉपर फॉलो करें। दस परसेंट लोगों ने बड़ी ही ईमानदारी से और बिल्कुल साफ दिल से आंसर दिया है कि ना पहले मन लगता था और ना अब लगता है। ठीक है, आपके लिए आपको थोड़ा सा और कार्य करने की आवश्यकता है। मगर दोस्तों अब क्या किया जा सकता है रचनात्मक ढंग से, क्योंकि इस समय पर जो है दोस्तों, जैसे कि आप देखेंगे रोशन साहब ने साफ-साफ लिखा है कि जब तक सामने कोई एग्ज़ाम नहीं होता पढ़ने में मज़ा नहीं आता। यह बात बिल्कुल सही है। अभी तो सो सो कर कमर में दर्द हो गया है, पूरे दिन यूट्यूब पर कोरोना देखता हूँ। और हाई कोर्ट का इन्होंने अपना बताया कि कितने नंबर बन रहे हैं और इनका आलस्य जो है चरम पर है। और ये चीज़ जो है ना बहुत लोगों के साथ है, जैसे कि रिजवान साहब ने कहा कि वोटिंग देखकर सुकून हुआ, मेरा भी नहीं लग रहा था, क्योंकि कई बार हमें लगता है कि सिर्फ हमारा ही मन नहीं लग रहा है। तो देखा तो इकसठ परसेंट लोग हैं। अब क्या करें दोस्तों, ये बात तो सच है कि जब से लोग घर पे हैं यूट्यूब ही चला रहे हैं, इंटरनेट का ही प्रयोग कर रहे हैं और पूरे दिन यही सब न्यूज़ आती रहती है। तो देखिए दोस्तों, आप अपना न्यूज़ देखने का समय डिसाइड कर लीजिए कि आपको कब देखनी है, क्योंकि इस समय पर दोस्तों बहुत सारी खबरें जो है, आपको पता है ऐसा तो है नहीं कि एक घंटे खबर आती है, चौबीस घंटे खबरें चलती हैं। तो आप डिसाइड कर लीजिए कि हर तीन घंटे बाद आपको खबर देखनी है। मगर उस बीच में क्या करना है उस पर हम बात करेंगे। और मैं ये नहीं कहूँगा कि आप हिस्ट्री पढ़ने लगिए, पॉलिटी पढ़ने लगिए। दोस्तों आपको याद होगा मैंने कुछ महीनों पहले एक वीडियो बनाया था और जहाँ पर मैंने आपको डॉक्यूमेंट्रीज़ के बारे में बताया था, अलग-अलग तरीके की हिस्ट्री पे, पॉलिटी पे, कि अगर आप डॉक्यूमेंट्री देखेंगे तो आप पढ़ाई में बोर नहीं हो सकते, क्योंकि उसमें कुछ नहीं करना, आराम से देखना है सिर्फ। जैसे यूट्यूब पे आप वेब सीरीज़ देख रहे हैं ना, उसी तरीके से सीरीज़ देखिए। मैंने आपको कई सारी मूवीज़ के बारे में भी बताया था जो कि हमारे ऐतिहासिक व्यक्तियों के ऊपर बनी है, चाहे वो महात्मा गांधी हों, सरदार पटेल हों, सुभाष चंद्र बोस हों या फिर अंबेडकर साहब हों, इन सब पे डॉक्यूमेंट्रीज मूवी बनी है। और ये जो समय है दोस्तों, ये उन्हीं सब डॉक्यूमेंट्रीज़ को देखने का है। अगर आप लोग एक बार देख लेंगे तो यकीन मानिए कि जब आप किताबों से पढ़ना शुरू करेंगे और भी अधिक मज़ा आने लगेगा। तो यही है दोस्तों पढ़ाई का रचनात्मक तरीका। फिर भी मैं आपको कुछ जो है मूवीज़ के नाम बता देता हूँ और फिर एक डॉक्यूमेंट्री आपको अलग से और बताऊंगा। पहला दोस्तों अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो महात्मा गांधी पे जो फुल मूवी बनी है साढ़े तीन घंटे की, तो वो आप देखिए। आप टारगेट बना लीजिए डेली दो मूवी देखनी है या तीन मूवी देखनी है, और जितना भी ये लॉकडाउन का पीरियड है उन सब में देख डालिए, ठीक है। पहली हो गई दोस्तों महात्मा गांधी, उसके बाद दूसरी अगर मूवी की बात करें, ये यूट्यूब पे आपको सर्च करने से मिल जाएंगी, ठीक है। महात्मा गांधी के बाद अगली मूवी जो है वो है दोस्तों सरदार, सरदार वल्लभ भाई पटेल के ऊपर है, परेश रावल जी ने इसमें रोल किया है, तो दूसरी मूवी ये हो गई। और तीसरी मूवी है दोस्तों the forgotten hero, the forgotten hero, ये सुभाष चंद्र बोस जी के ऊपर है, तो ये आप देखिएगा। इसके अलावा दोस्तों चौथी मूवी बता देता हूँ मैं, बी आर अंबेडकर, अंबेडकर साहब के ऊपर, ये भी तीन घंटे की है और इसके अंदर सारी घटनाएं वो सब दिखाई गई हैं जो कि आप किताबों में पढ़ते हैं। तो अभी आपको पढ़ने के हिसाब से नहीं देखना है, मनोरंजन के हिसाब से ही देखिए, क्योंकि आप ज़्यादातर समय अभी इसी में ही तो बिता रहे हैं। तो ये वाली मूवी हो गई दोस्तों। इसके अलावा आप देख सकते हैं एक बी आर अंबेडकर साहब के बाद एक गौतम बुद्धा पे दोस्तों मूवी बनी है। हाँ, गौतम बुद्धा पे जो बनी है ना वो देखिएगा ज़रा, क्योंकि बौद्ध धर्म के ऊपर बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं और गौतम बुद्ध पे ये वाली मूवी देख लेंगे तो बहुत मतलब क्वेश्चन आपके सही होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाएंगे। एक दोस्तों बनी है the legend of Bhagat Singh, the legend of Bhagat Singh, और अट्ठारह सौ सत्तावन वाली आपने मंगल पांडे तो देखी ही होगी, है ना, तो ये वाली मूवी भी अच्छी है। एक दोस्तों एक और बता देता हूँ मैं आपको, पार्टीशन, पार्टीशन मूवी है, इसे देखिएगा। फिर एक मूवी और बताता हूँ मैं आपको, ये बनी थी वी डी सावरकर पे, ठीक है, वी डी सावरकर, तो ये वाली भी आप देखिएगा। इसके अंदर जो है 1905 का बंगाल विभाजन चीज़ भी दिखाई गई है और कैसे जो है कर्नल वाइली की हत्या की गई थी। बहुत सारी चीज़ें जो है इसमें आपको मॉडर्न इंडिया से लेकर देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। तो ये तो हो गई। इसके अलावा दोस्तों एक पूरी सीरीज़ है, वेब सीरीज़, वो किस पे बनी हुई है, उसका नाम है दोस्तों द भारत की खोज। हाँ, भारत की खोज। इसमें दोस्तों मालूम है कितने एपिसोड हैं? इसके अंदर हैं पचास से अधिक एपिसोड हैं और हर एपिसोड कम से कम चालीस मिनट का होगा। और इसके अंदर अच्छे अच्छे यानी कि मुग़ल पीरियड भी दिखाया गया है, यहाँ तक कि विवेकानंद जी को भी दिखाया गया है, ज्योतिबा फूले, और जितने भी हमारे पूरा इतिहास ये समझ लीजिए कि सिंधु घाटी सभ्यता से शुरू कर कर और उन्नीस सौ सैंतालीस तक आज़ादी तक सब कुछ दिखाया गया है और पूरे एक तरीके के धारावाहिक हैं ये, ठीक है। तो ये फील नहीं आएगा कि आपको पढ़ाई करने पड़ रही है, सिर्फ ये है कि पढ़े पढ़े, अगर आप बिस्तर पे भी पढ़े होके ये देख रहे हैं, यूट्यूब देख रहे हैं, तो इन सब चीज़ों को देखिए ताकि जो है आप पढ़ाई को भी रचनात्मक ढंग से कर पाएँ। अदरवाइज़ मुझे पता है कि इस समय पर बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे होंगे जिनका पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है। ये उन लोगों के लिए है, जिन लोगों का पढ़ाई में मन लग रहा है वो अपने किताब से पढ़ाई करते रहें, जिन लोगों का किताब से इस समय पढ़ाई में मन नहीं कर रहा है वो इस तरीके को अपना सकते हैं। और दोस्तों आप बताइएगा कि पहले जब मैंने आप लोगों को बताया था तो आपने कोई मूवी देखी थी या नहीं देखी थी, या मूवीज़ देखने का आपको कुछ फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ, ठीक है। इसी तरीके की जो है और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मैं समय-समय पर आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। इसलिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।